हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका good read great knowledge channel में, जहां मिलती हैं आपको फाइनेंस से रिलेटेड बुक समरीज और लेसन्स। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो का सजेशन हमारे एक सब्सक्राइबर ने दिया था, मैं उनको थैंक यू कहना चाहूँगा। आप लोग भी ऐसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और उनका रिप्लाई भी करता हूँ। इस चैनल में आगे आने वाले वीडियोज़ हैं think like an option trader, जो कि एक बुक समरी है, मार्केट विजर्ड्स का जो लास्ट पार्ट आएगा वो, और lessons from the top traders of the world. तो ये सब स्टे ट्यून और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। क्या आपने कभी चींटी को देखा है? उनका जीवन बहुत ही ऑर्गेनाइज होता है, उनके कुछ रूल्स होते हैं और वो उसे पूरा करते हैं। जब चींटी अपने जीवन के लिए सिंपल से रूल बना सकती है तो एज ए investor हम क्यों नहीं? इंसानी दिमाग को चलाने के लिए सिर्फ 12 वाट्स की बिजली चाहिए, जो कि किसी बल्ब को चलाने से भी कम है। और अगर पावर कंजप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो आज के कंप्यूटर से बहुत ही कम बिजली चाहिए होती है। अगर हमें अपने इन्वेस्टमेंट के डिसीजन को इम्प्रूव करना है तो हमें भी कुछ सेट ऑफ रूल्स और कुछ रूटीन्स चाहिए जिससे हम इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को निगलेक्ट ना करें। guy spier ने बहुत मेहनत करके एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच बनाई है जिससे वो investing जैसे मुश्किल प्रोसेस को आसान बना सकें। उसमें उन्होंने सब कुछ इंक्लूड किया है, जैसे जब वो स्टॉक्स रिसर्च करते समय वो क्या पढ़ते हैं, किससे बातें करते हैं, कॉर्पोरेट मैनेजमेंट से डील कैसे करते हैं, कौन से स्टॉक्स में ट्रेड करना है, इन सब के लिए उन्होंने रूल्स बनाए हैं। इनमें से कुछ चीज़ें आपके लिए अच्छे से काम करेंगी और इन रूल्स को फॉलो करने के बाद आप भी अपने इन्वेस्टमेंट प्रोसेस को सिस्टमेटिक वे में देखने लगेंगे। क्योंकि अगर आप इन्वेस्टमेंट के प्रति सीरियस हैं और अच्छे रिटर्न्स चाहते हैं तो आपको इन रूल्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि छोटी-छोटी गलतियों से आपके रिटर्न पर असर पड़ सकता है। guy spier ने monish pabrai से बहुत कुछ सीखा। उनसे बात करने के बाद उन्हें पता चला कि उनके इन्वेस्टमेंट अप्रोच में मोनिश से थोड़ी सी डिफरेंस है। monish pabrai एक इंडियन investor हैं और उन्होंने द धंधो investor बुक लिखी है। मोनिश कहते हैं कि वो कभी भी बाय और सेल ऑर्डर मार्केट ओपन के दौरान नहीं करते। जब ट्रेडिंग आवर्स ख़त्म हो जाते हैं तो उसके बाद वो बाय और सेल ऑर्डर डालते हैं। मोनिश से बात करने के बाद guy spier को लगा कि उनके सिस्टम में कुछ गलती है, क्योंकि मोनिश मार्केट में अनसर्टेनिटी को अज्यूम करके चलते हैं, लेकिन guy spier मार्केट को इमोशनली डील कर रहे थे। अपने इन्वेस्टमेंट अप्रोच को बेटर बनाने के लिए उन्होंने 8 रूल्स बनाए और ये रूल हमें भी हेल्प करेंगे। इनमें से मेरा फेवरेट चौथा वाला है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा रूल सबसे अच्छा लगा। तो सबसे पहला रूल है rule number 1, stop checking stock price. एक सोच जो हर नए investor की होती है, उन्हें लगता है कि हमेशा स्क्रीन के सामने बैठे रहना चाहिए। वो हर दूसरे दिन स्टॉक का प्राइस देखते हैं कि कितना बढ़ गया है, कितना घट गया है। उनकी सोच होती है कि अगर हम स्टॉक को देखेंगे नहीं तो अगर कोई बड़ी न्यूज़ आएगी तो उनका पैसा डूब जाएगा। ये बहुत ही गलत सोच होती है investor की, क्योंकि अगर आप प्राइस को देखते रहेंगे और रोज़ रोज़ प्राइस को चेक करेंगे तो आप इमोशनल हो जाएंगे, तब आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे।
हमें लगेगा कि ये स्टॉक इतना बढ़ गया है या इतना गिर गया है तो हमें कुछ करना चाहिए, नहीं तो बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। वॉरेन बफे कहते हैं कि हमें कोई स्टॉक तभी लेना चाहिए जब हमें हम उसे एटलीस्ट पाँच साल तक होल्ड करने के बारे में सोचें। डैनियल के मैन और अमोस टेवस्की ने एक रिसर्च की जिनसे उन्हें पता लगा कि जितनी खुशी एक investor को प्रॉफिट कमाने में होती है, उससे दुगना दुख उन्हें लॉस होने पर होता है। मार्केट में वॉलेटिलिटी तो हमेशा रहती है, इसलिए रोज़ रोज़ स्टॉक प्राइस को चेक करने से हमें टेंशन होगी, जिससे हमारी हेल्थ भी ख़राब हो सकती है। guy spier का मानना है, जब भी वो किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो वो उस कंपनी पर लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए ही इन्वेस्ट करते हैं। वो उस कंपनी के स्टॉक प्राइस को रोज़ रोज़ नहीं देखते। जैसा कि वॉरेन बफे ने Burlington Northern Santa Fe company में इन्वेस्ट किया, क्योंकि बफे को यकीन था कि अगर यूएस इकोनॉमी ग्रो करेगी तो कंपनी और वैल्यूएबल बनेगी। ये कंपनी रेलवे नेटवर्क बनाती है तो कोई नई कंपनी उसके कंपटीशन में दूसरी रेलवे लाइन तो लगाएगी नहीं, तो बर्लिंगटन कंपनी तो रिप्लेस नहीं होगी। इसे हम मोट यानी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कहते हैं। तो पॉइंट ये है कि अगर आप भी ऐसे फैक्टर्स देख के इन्वेस्ट करेंगे तो आपके रिटर्न्स भी आसमान छूने लगेंगे और आपको रोज़ रोज़ स्टॉक प्राइस देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। क्योंकि अगर वॉरेन बफे रोज़ रोज़ स्टॉक प्राइस देखते तो वो कोका कोला और अमेरिकन एक्सप्रेस जैसी कंपनी से बिलियंस डॉलर नहीं कमाते। दूसरा रूल है, if someone tries to sell you something don't buy it. जब guy spier अपने सक्सेस के शुरुआती दौर में थे और उनके रिटर्न्स अच्छे थे, तब उनको कॉल आने लगे ब्रोकर्स के कि ये स्टॉक में इन्वेस्ट कर लीजिए, इसके फंडामेंटल अच्छे हैं। इनमें से कुछ इन्वेस्टमेंट अच्छी होती थी, लेकिन ज़्यादातर में उनका नुकसान ही हुआ। फिर उन्होंने एक रूल बनाया कि जो भी स्टॉक उन्हें बेचा जाएगा वो उसमें कभी भी इन्वेस्ट नहीं करेंगे। वॉरेन बफे को ये बात पहले से ही पता थी, इसलिए वो कभी भी आईपीओ में इन्वेस्ट नहीं करते, ना किसी ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं जो उन्हें रिकमेंड किए जाते हैं। अगर investor टिप्स और रिकमेंडेशन वाले स्टॉक से दूर रहे और अपना एनालिसिस खुद करे तो उनका नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाएगी। क्योंकि जब कोई आपको स्टॉक रिकमेंड करता है या किसी कंपनी के बारे में सजेस्ट करता है कि ये कंपनी में इन्वेस्ट कर लो, इसका रिटर्न अच्छा है या फंडामेंटल अच्छे हैं, तो हमेशा उसका कोई पर्सनल इंटरेस्ट ज़रूर होता है और आपका माइंड फिर बायस हो जाता है और फिर आप अपने एनालिसिस को उसी ढंग से देखते हैं। इसलिए आपको इंडिपेंडेंटली होकर डाटा और फैक्ट के बेसिस पर रिसर्च करनी चाहिए और फिर इन्वेस्ट करना चाहिए। तीसरा रूल कहता है डोंट टॉक टू मैनेजमेंट. एक स्टॉक रिसर्च करते समय आपने काफ़ी बार सुना होगा कि मैनेजमेंट से बात करनी चाहिए क्योंकि उन्हें बहुत कुछ पता होगा कंपनी के बारे में जो आम इंसान को नहीं पता। लेकिन ऑथर कहते हैं कि मैनेजमेंट और टॉप लेवल के एग्जीक्यूटिव बेस्ट सेल्स पीपल होते हैं, क्योंकि कंपनी की कंडीशन कैसी भी हो वो हमेशा अपने ऑडियंस और शेयर होल्डर को कंपनी की ऑप्टिमिस्टिक पिक्चर ही दिखाते हैं। ऐसा नहीं कि वो लोग धोखेबाज होते हैं, पर ये उनका काम है, ये स्किल है जिसकी वजह से वो टॉप लेवल पर हैं। guy spier कहते हैं कि अगर आपको एक स्टॉक खरीदने के लिए उसके मैनेजमेंट से बात करनी पड़ रही है तो आपके रिसर्च में कुछ ना कुछ कमी है।
ये पॉइंट guy spier ने monish pabrai जी से सीखा। मैनेजमेंट के टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव से बात नहीं करनी चाहिए। पहले उन्हें ये बात थोड़ी अजीब लगी, बट जब इस बात का असर उनके इन्वेस्टमेंट रिटर्न्स पर पड़ा तो उन्होंने इसे अपना रूल बना लिया। इस रूल के कुछ एक्सेप्शन हैं, जैसे कि बर्कशायर हैथवे के वॉरेन बफे और कुछ ऐसे सीईओ जो अपने शेयर होल्डर से कुछ नहीं छुपाते और उन्हें क्लियरली बता देते हैं कि हमारी कंपनी की हालत कैसी है और क्या-क्या चैलेंजेस फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। चौथा रूल है gather research in right order. ये मेरा फेवरेट रूल है क्योंकि अगर ये रूल ना हो तो मुझे नहीं लगता बाकी सारे रूल जो है वैलिड हो पाएंगे। तो रूल ये कहता है सबसे पहले कि आपको जो भी आप कंज्यूम कर रहे हैं वो सीधे राइट ऑर्डर में होना चाहिए। चार्ली मंगर कहते हैं कि ह्यूमन माइंड एक ह्यूमन एग की तरह होता है। जैसी ही एक इन्फॉर्मेशन चली जाती है तो वो कोई नई इन्फॉर्मेशन एक्सेप्ट नहीं करता और उसे लेकर वो बायस हो जाता है। इसलिए guy spier बहुत सावधान रहते हैं जब वो एनालिसिस करते हैं, क्योंकि अगर उन्हें कोई स्टॉक का इन्फॉर्मेशन ऐसे किसी सेल्स पर्सन से मिला है तो वो उस स्टॉक के प्रति बायस हो जाएंगे और उनका एनालिसिस गलत हो जाएगा। तो जब भी कोई स्मार्ट पर्सन उनसे कहता है कि ये स्टॉक अच्छा है, इसके फंडामेंटल अच्छे हैं, तो guy spier उन्हें रोक देते हैं, कहते हैं कि वाह ये स्टॉक बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन मैं इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेता हूँ, फिर हम डिस्कस करेंगे। वो कभी भी किसी सेल्स पीपल से कोई रिकमेंडेशन नहीं लेते। वो लोगों से सुनने से अच्छा खुद पढ़ना पसंद करते हैं। एनालिसिस करने के लिए सही ढंग से रिसर्च करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए उन्होंने एक प्रोसेस बनाया है जिससे वो बिना बायस हुए स्टॉक को एनालिसिस कर सकते हैं। सबसे पहले वो कंपनी की पब्लिक फाइलिंग्स को पढ़ते हैं, यानी कि वो रिपोर्ट्स जो पब्लिकली अवेलेबल हैं, जैसे कि एनुअल रिपोर्ट्स और प्रॉक्सी स्टेटमेंट। ये रिपोर्ट्स इंपॉर्टेंट इसलिए भी होती हैं क्योंकि अमेरिका में लॉयर्स कंपनी की फाइनेंशियल रिपोर्ट्स को रिव्यू करते हैं, तो इसलिए कंपनी रिपोर्ट्स में कुछ छुपाने की कोशिश नहीं करते, इसलिए रिपोर्ट जो है फिल्टर्ड होती हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट को पढ़ना एक आर्ट है, साइंस नहीं। अगर आपको पढ़ना नहीं भी आता तो आप उसे अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या कंपनी कुछ छुपाने की कोशिश कर रही है या नहीं। जैसे कि वो अपनी अच्छी चीज़ों को बार-बार हाईलाइट करती है और अपने सेल्स, अर्निंग और चैलेंजेस को शो नहीं करती। इसलिए रिपोर्ट्स investor को काफ़ी कुछ बताती हैं, इसलिए रिपोर्ट्स पढ़ना आना चाहिए। जब ये स्टेप कंप्लीट हो जाए तब जाके guy spier कंपनी की earnings, press release, announcement, transcript of conference hall, इन चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। इन चीज़ों से हमें कंपनी और फाउंडर के बारे में बहुत कुछ पता लगता है कि उनकी आइडियोलॉजी कैसी है, उनका माइंडसेट कैसा है, क्या वो शेयर होल्डर के बारे में सोचते हैं या फिर सिर्फ प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं। कुछ कंपनीज होती हैं जिसमें अगर आपको उनके बारे में जानना है तो आपको उनके फाउंडर को जानना चाहिए, जैसे कि बर्कशायर हैथवे के वॉरेन बफे या फिर वॉलमार्ट को अगर जानना है तो आपको सैम वॉल्टन को जानना चाहिए। जब भी हम कोई स्टॉक रिसर्च करते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, हमें डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना चाहिए।
guy spier newspaper की हार्ड कॉपी पसंद करते हैं। वो कभी भी टीवी चैनल्स नहीं देखते हैं क्योंकि वो उनसे बायस हो जाते हैं और न्यूज़ चैनल हमेशा वही दिखाते हैं जिसमें उनका पर्सनल इंटरेस्ट होता है। वो अपने आप को अपडेट रखने के लिए Financial Times, Barron's, Fortune, Forbes और अमेरिकन एक्सप्रेस जैसे न्यूज़पेपर पढ़ते हैं और उस स्टॉक को ट्रैक करते हैं कि कोई न्यूज़ तो नहीं आ रही और उसके अकॉर्डिंग अपने एनालिसिस में बदलाव करते हैं। तो रूल ये कहता है कि pay attention to the order in which you consume information. आप किस ऑर्डर में इंफॉर्मेशन को कंज्यूम कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप डेजर्ट को हमेशा खाने के बाद खाते हैं, उससे पहले नहीं खाते। पांचवा रूल है discuss your investment ideas only with people who have no axe to grind. हम जानते हैं कि सीईओ और सेल्स ऑफिसर बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक होते हैं और वो हमेशा अपनी कंपनी की एक ऑप्टिमिस्टिक पिक्चर ही बताएंगे, इसलिए ऑथर हमें उनसे बात करने को मना करता है। पर यह बहुत ज़रूरी है कि आप अपने इन्वेस्टमेंट आइडिया को किसी के साथ शेयर कीजिए क्योंकि हमें उनसे पता लगता है कि हमारे एनालिसिस में कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं जो मिस हो गया है। जब भी ऑथर अपने इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ को शेयर करना होता है तो अपने भरोसेमंद दोस्तों से करते हैं। काफ़ी सालों से उन वो अपने आइडियाज़ को कुछ दोस्तों से शेयर करते हैं, जैसे कि Nick Sleep, Chris Hohn, Bill Ackman, Steve Wallman, Alan Bonello, Ken Shubenstein, Dante Albertini, Jonathan Brandt and Greg Alexander. Investment के डिस्कशन के लिए सबसे अच्छे वो लोग होते हैं जो अपनी ईगो को साइड में रख के डिस्कस करते हैं। guy spier सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट की डिस्कशन monish pabrai से करते हैं क्योंकि मोनिश काफ़ी समझदारी वाली सलाह देते हैं और उनको उस इन्वेस्टमेंट से कोई लेना देना भी नहीं होता। guy spier का मानना है कि किसी भी ऐसे कन्वर्सेशन जो कि इन्वेस्टमेंट आइडिया से रिलेटेड हो या इन्वेस्टमेंट के प्रति हो, वो तभी अच्छी होती है जब उसमें तीन चीज़ें हों। पहली, जो भी इन्वेस्टमेंट के बारे में डिस्कस हो वो कॉन्फिडेंशियल होनी चाहिए, किसी को कुछ पता नहीं चलना चाहिए। दूसरा, डिस्कशन के दौरान सामने वाला आदमी ये ना बताए कि तुम गलत कर रहे हो या फिर वो हमारे डिसीजन पे नाराज़ ना हो जाए, ऑफेंड ना हो जाए कि यार ये पॉइंट तुमने गलत ले लिया, ऐसा क्यों किया। बल्कि अगर वो आपको यही ना बताए कि सामने वाले आदमी के मन में क्या है कि वो ब-, उसे ख़रीदना चाह रहा है या बेचना चाह रहा है, तो डिस्कशन ज़्यादा नॉन बायस होता है और उससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट भी मिलते हैं। तीसरी पॉइंट ये है कि जिनसे हम डिस्कस कर रहे हैं उनसे कोई भी बिजनेस रिलेशनशिप नहीं बना सकते, क्योंकि ऐसे इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ रिश्ते को ख़राब भी कर सकते हैं। इस डिस्कशन का मकसद हमें ये जानना नहीं होना चाहिए कि स्टॉक खरीदा जाए या बेचा जाए, बल्कि ये डिस्कशन हमसे फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन का पता लगता है और ये डिस्कशन इसीलिए किया जाता है। एक बार guy spier शाहिद रास्ती से इन्वेस्टमेंट आइडिया डिस्कस कर रहे थे। उस टाइम पे शाहिद अदरास्ती के स्विस कंपनी, जो कि एक एथलीट शूज़ बनाने वाली कंपनी है, उस पर रिसर्च कर रहे थे और guy spier नाइकी पर पहले ही बहुत सारी रिसर्च कर चुके थे।
उन्होंने शाहिद दरास्ती को सीधा सीधा नहीं बताया कि तुम स्विस कंपनी में इन्वेस्ट मत करो या फिर ये ऐसी है वैसी है। उन्होंने शाहिद दरास्ती को एक सलाह दी। उन्होंने कहा कि आप 20 टेनिस प्लेयर की लिस्ट बनाइए और देखिए कि उन्हें कौन सा प्लेयर कौन सी कंपनी जो है स्पॉन्सर करती है। जब वो लिस्ट बनी तो पता चला नाइकी ने छः सात प्लेयर को स्पॉन्सर किया था और के स्विस कंपनी ने सिर्फ एक प्लेयर को। तब शाहिद दरास्ती को पता चल गया कि के स्विस का मार्केट शेयर कम है और नाइकी का ज़्यादा है। तो पॉइंट ये है कि आपको अपने इन्वेस्टमेंट आइडिया उसी से शेयर करना चाहिए जो इंडिपेंडेंट होकर आपको एडवाइस करे और उसका कोई भी पर्सनल इंटरेस्ट नहीं हो। जैसे कि अगर आपको डिस्कस करने के लिए मंगर या पबराई जैसे या फिर वॉरेन बफे जैसे मिल गए तो फिर बात ही क्या है। छठा रूल है guy spier का, नेवर बाय और sell stock when the market is open. Wall Street की एक खासियत है, ये इंसानी दिमाग के कमज़ोरी का फ़ायदा उठाता है। इसमें ब्रोकर आपको ऐसे टिप्स देते हैं और कंपनी के फ़ायदे बताते हैं कि आप विवश हो जाते हैं उस कंपनी को ख़रीद लेने पर। पर अगर आप लॉन्ग टर्म investor हैं तो आपको ऐसे टिप्स से हमेशा दूर रहना चाहिए। guy spier कहते हैं कि सिंपली आपको कुछ नहीं करना, आपको अंडर वैल्यूड business खरीदने होते हैं और सिर्फ इंतज़ार करना होता है। अपने आप को ब्रोकर्स के डिस्कशन से बचाने के लिए ऑथर कुछ रूटीन्स फॉलो करते हैं। ये ट्रिक उन्होंने monish pabrai से सीखी। जब ट्रेडिंग आवर्स बंद हो जाते हैं वो अपने ब्रोकर को मेल कर देते हैं कि ये स्टॉक इतनी क्वांटिटी में ख़रीद लो और इस प्राइस पर ख़रीद लो। अगर उन्हें बेचना होता है तो वो मेल करके बता देते हैं कि अगले दिन एवरेज प्राइस पर इसे बेच देना। अपने शुरुआती करियर के दिनों में guy spier ने अपने ट्रेडिंग सिस्टम को घर पर ही लगाया था और उन्हें तब मार्केट के हर प्राइस एक्शन की इन्फॉर्मेशन चाहिए होती थी। उन्हें लगता था कि अगर ये इन्फॉर्मेशन नहीं होगी तो मार्केट में मेरा कंट्रोल नहीं होगा या फिर स्टॉक में मैं बहुत कुछ मिस कर दूंगा। पर धीरे धीरे समय के साथ उन्हें रियलाइज़ हुआ कि मार्केट के daily action, daily price action से हमें कुछ नहीं करना, क्योंकि हम अगर investor हैं तो हमें सिर्फ अच्छे से एनालाइज करना है और फिर वेट करना है। तो रूल ये कहता है कि keep the market at a safe distance. Market को हमेशा अपने सेफ डिस्टेंस पर रखिए और उसके डेली प्राइस मूवमेंट से अपने आप को इफेक्ट ना होने दें, क्योंकि ये आपको इमोशनली और हेल्दी यानी मेंटली और इमोशनली दोनों ही आपको वीक बना सकता है। सातवां रूल है guy spier का, if a stock tumbles after you buy it, don't sell it for two years. अच्छा, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने एक स्टॉक खरीदा और अगले ही हफ्ते वो बीस परसेंट ऊपर चला जाए? अच्छा लगता है ना बहुत? यस, ये बहुत ही अच्छी फीलिंग होती है। पर अगर वही स्टॉक अगर ख़रीदने के बाद ही दस परसेंट गिर जाए तो ऐसा लगता है यार दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। तब मन करता है कि फटाफट स्टॉक को बेच के अपना लॉस बचाया जाए। पर guy spier ऐसा नहीं करते। उन्होंने monish pabrai से एक बात सीखी, अगर उनका स्टॉक खरीदने के बाद गिर जाए तो वो उसे दो साल तक नहीं बेचते। जब guy spier और मोनिश वॉरेन बफे के साथ लंच करने गए थे तब उन्होंने ये एडवाइस मोनिश से सीखी और इस एडवाइस से वो अपने आप को जल्दी जल्दी में गलत डिसीजन लेने से रोक लेते हैं। तो जब भी वो स्टॉक खरीदते हैं तो वो ये सोच कर खरीदते हैं कि अगर इसका एनालिसिस मैंने गलत किया तो मुझे इस स्टॉक को दो साल तक होल्ड रखना होगा और जिससे वो अपना एनालिसिस और ध्यान से कर पाते हैं। तो रूल ये कहता है for at least two years if the price halves right by after you buy it you don't sell it for two years. इसलिए आपको अपना इन्वेस्टमेंट बहुत ही सोच समझ के करना चाहिए। आठवां रूल कहता है don't talk about your current investment. ये पॉइंट साइकोलॉजिकली स्ट्रांग बनने के लिए है, क्योंकि जब हम अपने इन्वेस्टमेंट के बारे में पब्लिकली बता देते हैं तो उससे पीछे हटना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मान लीजिए आपने कोई टाटा का स्टॉक खरीदा और आपने अपने दोस्त को बोल दिया यार बहुत अच्छा स्टॉक है, अच्छा खासा रिटर्न देगा, अगले साल डबल हो जाएगा, लेकिन अगले ही क्वार्टर में उसमें कुछ बैड न्यूज़ आ जाती है जिसकी वजह से उसमें थोड़ा सा गिरावट आ जाती है, लेकिन पीयर प्रेशर की वजह से आप उसे अब एग्जिट भी नहीं कर सकते, तो उसका आपको और दुख होगा। इसलिए guy spier हमेशा ऐसे पब्लिक स्टेटमेंट से बचते हैं। ये बात उन्होंने रॉबर्ट सियाल्डिनी की बुक इन्फ्लुएंस से सीखी। उस बुक में कमिटमेंट और कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया, जिसमें पालो अल्टो के लोगों को पूछा गया कि क्या आप कुछ ऐसा करेंगे जिसमें आपके पैसे भी ना लगे और पड़ोसी की मदद भी हो जाए। जब वो लोग मान गए तब उनको अपने गार्डन में एक बोर्ड लगाने को बोला गया जो कि काफ़ी बुरा दिखता था, लेकिन वो काफ़ी कम, वो कमिटमेंट कर चुके थे इसलिए वो मान गए। ये प्रिंसिपल guy spier ने तब फील किया जब उन्होंने अपने एक इन्वेस्टमेंट EVCI कंपनी का पब्लिकली बता दिया कि मुझे इसमें सात गुना फ़ायदा हो रहा है। तब उसका प्राइस अगले ही हफ्ते आधा हो गया। तो रूल ये कहता है कि कभी भी आप पब्लिकली अपने इन्वेस्टमेंट के बारे में ना बताएं ताकि जिससे आपको बाद में रिग्रेट ना हो, क्योंकि कभी-कभी आप गलती कर सकते हैं, तो इसलिए आप उसे सही भी कर पाएंगे। तो ये थे वो आठ रूल जो एक Value Investor को फॉलो करने चाहिए। और अगर हम अच्छे investor बनना चाहते हैं तो आपको ये बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए, the education of value investor. हालांकि अगर आप ये लेसन समझ गए तो आपको ये बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं हूँ आपके लिए, मैं पढ़ लेता हूँ और मैं आपको समरी बता देता हूँ। इनमें से आपका फेवरेट कौन सा था ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी वीडियो आज की। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही अच्छी और फाइनेंस से रिलेटेड बुक्स, समरीज और लेसन्स जानने के लिए आप Good Read Great Knowledge को Subscribe कीजिए।